इसका प्रधानमंत्री अगर इस तरह से देश की संपत्तियों को, देश के खजानों को एक ही व्यक्ति के नाम पर नीलाम करने जा रहा है तो इसके पीछे उसकी मंशा क्या है? इसके पीछे एकमात्र मंशा है कि दरअसल ये जो अडानी का सारा घोटाला है, ये घोटाला नरेंद्र मोदी का घोटाला है। पैसा इस घोटाले में नरेंद्र मोदी का लगा हुआ है।
अडानी पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आते ही मोदी सरकार में हड़कंप मच गया है। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की मुश्किलें बढ़ रही हैं, बीजेपी के तमाम मंत्रियों की मुश्किलें बढ़ रही हैं। मुश्किलें इसलिए बढ़ रही हैं क्योंकि अगर अडानी की गर्दन पकड़ी जाएगी तो तमाम सबूत मोदी से जुड़े भी निकलेंगे। यही तो वजह है कि संसद में निर्मला सीतारमण अडानी को बचाती नजर आती हैं। संसद के बाहर बीजेपी के तमाम मंत्री अडानी को बचाते नजर आ रहे थे और कांग्रेस तो कह ही रही थी हम तो सवाल सेठ जी से पूछते हैं, लेकिन ये साहूकार क्यों जवाब दे रहे हैं। दरअसल अपने दर्शकों को बता दें कि एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला गौतम अडानी को लेकर जो आया है उसके बाद अडानी की टेंशन बढ़ गई है। अब गौतम अडानी को वो तमाम रिपोर्ट सौंपनी पड़ेगी, तमाम रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ेगी कि उन, उन्होंने कितना आ, अभी तक जो टर्नओवर है उनका क्या रहा है, क्योंकि माना जा रहा है कि गौतम अडानी ने कई फर्जी कंपनियां भी बनाई है, फर्जी कंपनियां बनाई, दो नंबर के जो पैसे थे उसको एक नंबर का करने का काम किया। इसके साथ ही साथ शेयर में बहुत बड़ा हेरफेर किया गया। हालांकि संजय सिंह की अगर मैं बात करूं तो आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ये का ये कहना है कि हम तो बहुत पहले से कह रहे थे कि अडानी की कंपनियों में पैसा मोदी जी का लगा है और अब जांच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी होनी चाहिए। और क्या अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ही जांच शुरू हो जाती है तो जांच से पहले क्या उन्हें इस्तीफा भी देना पड़ सकता है? यह भी एक बहुत बड़ा सवाल है। दरअसल अपने दर्शकों को बता दें कि गौतम अडानी ने तमाम कंपनियों को जिस तरीके से टेक ओवर किया और पूरे देश में केवल अडानी ही अडानी छाए थे, इससे तमाम बिजनेसमैन काफी परेशान थे। लेकिन हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आने के बाद पता चल गया कि अडानी ने कितना बड़ा घोटाला किया है। और 2014 से अभी तक देखा जाए 23 तक तो पीएम मोदी केवल अडानी पर मेहरबान थे और ये जो दोस्ती है वो गुजरात से देखी जा रही है। तो क्या दोस्ती इस तरीके से निभाई कि पूरे देश को बर्बाद कर दिया? आज तमाम सरकारी बैंकों का जो पैसा है वो अडानी की कंपनियों में लगा है। अडानी वो पैसा लौटा पाएंगे पूरी तरीके से नहीं, ये कह पाना बहुत मुश्किल है। लेकिन कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि अगर अडानी डूबे तो देश की कई बैंकें डूब जाएंगी और देश की बैंकों में जमा जो पैसा है वो जनता का पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। संजय सिंह क्या कुछ कह रहे हैं, देखिए एक रिपोर्ट।
इसका प्रधानमंत्री अगर इस तरह से देश की संपत्तियों को, देश के खजानों को एक ही व्यक्ति के नाम पर नीलाम करने जा रहा है, तो इसके पीछे उसकी मंशा क्या है? इसके पीछे एकमात्र मंशा है कि दरअसल ये जो अडानी का सारा घोटाला है, ये घोटाला नरेंद्र मोदी का घोटाला है। पैसा इस घोटाले में नरेंद्र मोदी का लगा हुआ है। और दिल्ली के मुख्यमंत्री ने सिलसिलेवार एक एक करके एक एक घटना का उदाहरण दिया, किस तरह से श्री, श्रीलंका के अंदर बिजली का प्रोजेक्ट अडानी को दिलाया गया। वो प्रोजेक्ट अडानी को नहीं दिलाया गया, वो प्रोजेक्ट नरेंद्र मोदी जी को मिला, क्योंकि श्रीलंका की स्टैंडिंग कमेटी के सामने वहाँ अधिकारी ने जाके बताया, बिजली बोर्ड के चेयरमैन ने जाके बताया कि हमें तो राजपक्षे जी ने कहा मोदी जी का दबाव है, अडानी को दे दो ठेका। बांग्लादेश में बिजली का ठेका अडानी को दिलाया गया, वो ठेका नरेंद्र मोदी जी को मिला।
ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें विस्तार से हमने अपने दर्शकों को दिखाया। तो सीधे सीधे तौर पर जो हालात इस वक्त के बने हैं, जो स्थिति इस वक्त की बनी है, वो ये जाहिर तौर पर बताती है, वो ये साफ तौर पर बताती कि क्या आने वाले वक्त में वाकई अडानी के साथ साथ कई और बीजेपी के नेता और मंत्री फंसते नजर आएंगे। उनमें क्या पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी, हालांकि विपक्षी पार्टियां ये कह रही हैं कि राहुल गांधी की जो संसद सदस्यता गई वो इसलिए गई क्योंकि वो अडानी और मोदी से जुड़े सवाल पूछ रहे थे, और अडानी मोदी से जुड़े सवाल पूछने पर कांग्रेस पार्टी के कई नेताओं को भी जो है तमाम तरीके की छापे और वारंट जो है जारी किए गए। लेकिन उन कांग्रेस का भी ये कहना है कि हम सवाल पूछना बंद नहीं करेंगे। राहुल गांधी ने यह कहा कि भले ही संसद की सदस्यता चली गई, लेकिन देश की जनता का पैसा डूबने नहीं दिया जाएगा, देश की बैंकों की हालत खराब नहीं होने दिया जाएगा और सारा पैसा गौतम अडानी को लौटाना पड़ेगा। अब क्या वाकई जो गौतम अडानी अभी तक मोदी सरकार के रहमो करम पर बच रहे थे, सरकार बचा रही थी, अब उनकी तमाम फाइलें अगर खुल जाती हैं तो आने वाले वक्त में पता चल जाएगा कि अडानी के पीछे जो बड़ा हाथ है वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का है। और कहीं ना कहीं अगर देश इस हालत में आ गया, अर्थव्यवस्था इस कगार पर आ गई है, बैंकें इस तरीके के कगार पर आ गई हैं कि बंद होने की नौबत है, तो क्या ये सब सरकार की गलती है? और अगर सरकार की गलती है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गलती है, तो उन्हें अब देश की जनता से माफी नहीं मांगनी चाहिए। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।